नमस्कार, मैं हूँ दीपिका शर्मा और आप देख रहे हैं crime Tak. आमतौर पर आपने देखा होगा कि लोग पार्किंग में अपनी गाड़ी खड़ी करते हैं या किसी भी कॉम्प्लेक्स के आ, सामने या किसी भी हाईवे पे और अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। ये बहुत एक आम बात है कि कहीं भी लोग ज़्यादातर किसी क्लब में जाने के अलावा या कहीं बाहर बैठने के अलावा गाड़ी में बैठना, टाइम स्पेंड करना ज़्यादा पसंद करते हैं। लेकिन क्या कभी सोचा है कि उस गाड़ी में बैठकर अगर एक कपल बैठा है या दोस्त बैठे हैं, उसके बाद उसका कत्ल भी हो सकता है? तो ऐसा ही एक मामला दिल्ली से निकल कर आया है, जहां पर मालवीय नगर के रहने वाले एक फार्म हाउस के मालिक, जिनकी 38 साल की एक बेटी है, जिसका गाड़ी में कत्ल कर दिया गया। उसका 12 साल का बेटा भी था जो उसके साथ रहता था अपने नाना नानी के साथ, क्योंकि इस लड़की का अपने पति से तलाक हो चुका था और ये अपने पति से अलग रहती थी। जब अलग हुई तो उसके बाद एक कंपनी में इसने जॉब करना शुरू किया ताकि अपने फाइनेंशियल खर्चे अपने उठा पाए और यूँ कहे कि उसका मन भी लगा रहे। जो भी बात रही होगी जिस वजह से तलाक हुआ होगा वो तो वही जाने, लेकिन वो अपने माता-पिता के साथ रह रही थी और वो बच्चा अपने नाना नानी के साथ वहीं रह रहा था। अब जब एक कंपनी में ये जॉब शुरू करती है तो वहाँ पर एक 30 साल के शाहबाद खान से ये मिलती है और इनकी दोस्ती हो जाती है। धीरे-धीरे दोनों टाइम स्पेंड करते हैं, घूमने जाते हैं और ये दोस्ती प्यार में बदल जाती है। प्यार में बदलने के बाद दोनों के बीच में शारीरिक संबंध भी बनते हैं और उस दौरान ये लेडी प्रेग्नेंट हो जाती है। प्रेग्नेंट होने के बाद शाहबाद एकदम टेंस्ड हो जाता है, उसे बहुत यूँ कहें कि एक प्रेशर आ जाता है उसके ऊपर कि वो शायद ये जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार नहीं है और एक तलाकशुदा औरत के साथ वो शायद अपनी ज़िंदगी उस तरीके से नहीं बिताना चाहता है। इस बात से प्रेशर में आने के बाद उसने वो अपना बच्चा, बच्चे का अबॉर्शन करा दिया, जिसके बाद वो लेडी, वो लड़की बहुत ज़्यादा परेशान हो गई और उसने शाहबाद से इस चीज़ की ज़िद की कि वो अब उससे शादी करना चाहती है, वो उसके साथ रहना चाहती है और उसका बच्चा भी जो 12 साल का लड़का है वो भी उसके साथ रहे। इस बात से शाहबाद बहुत ज़्यादा प्रेशर में आ गया, बहुत ज़्यादा परेशान होने लगा। यूँ कहें कि आमतौर पर आजकल यही होता है कि जैसे ही थोड़ा सा प्रेशर आने लगता है तभी लोग उस रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागने लगते हैं, लेकिन अब ये नया ट्रेंड बन गया है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी से अगर भागना है तो सीधा उसका कत्ल ही कर दो। तो जब ये इस प्रेशर में आने लगा तो वो इस लड़की, शाहबाद उस लड़की को इग्नोर करने लगा और उसके कॉल्स उठाने बंद कर दिए, मिलना बंद कर दिया। तो जाहिर सी बात है कि लड़की जब उसके साथ सेक्सुअली रिलेशन में थी, उसके बाद जब दोनों लोग मिलते थे तो ये एक परेशानी की बात बन जाती है कि अब एकदम से वो लड़का उसे इग्नोर करने लगा।
उसके बाद एक दिन ऐसा होता है कि दोनों मिलते हैं, वो उसे बोलती है कि मिलकर बात करते हैं, सॉर्ट आउट करते हैं। यूजुअली ऐसा ही होता है जब कोई किसी कपल के बीच में लड़ाई या झगड़ा हो जाता है। दोनों एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के बाहर मिलते हैं जहाँ पर गाड़ी खड़ी होती है दोनों की, दोनों गाड़ी के अंदर बैठे होते हैं। उसके बाद दोनों जमकर शराब पीते हैं। शराब के नशे में यूँ कहें कि उनका रिश्ता धीरे-धीरे ठीक होने लगता है। अब शराब पीने के बाद नशे में दोनों गाड़ी के ही अंदर शारीरिक संबंध बनाते हैं, सेक्सुअली एक्टिव हो जाते हैं। उसके बाद दोनों के बीच में फिर से शादी को लेकर लड़ाई होने लगती है। वो झगड़ा धीरे-धीरे इतना बढ़ता जाता है कि दोनों एक दूसरे की बात सुनने को तैयार ही नहीं होते हैं, क्योंकि लड़की उस पर शादी का प्रेशर बना रही थी। उसका एक बार अबॉर्शन भी शाबाद ने करवा दिया था, तो उसे जाहिर सी बात उसे चाहिए था कि वो अब उससे शादी करे, उसकी ज़िंदगी में एक सेटलमेंट आए, पर ऐसा नहीं हुआ। शाबाद को इतना ज़्यादा गुस्सा आया या यूँ कहें कि वो इस चीज़ से इतना पीछा छुड़ाना चाहता था अपना कि उसने उस लड़की का गला दबाकर उसकी हत्या कर दी। और इस चीज़ को जब वो बिना कपड़ों के निर्वस्त्र थी लड़की, उसी हालत में शाबाद उस लड़की को उसके घर लेकर गया जहाँ उसके लड़की के माँ-बाप रहते थे। उसी कंडीशन में, उसी हालत में उठाकर उसे उसके घर लेकर गया और उसके माता-पिता के सामने अपना जुर्म कबूला कि हाँ, इन दोनों का एक रिलेशनशिप था, दोनों ने शारीरिक संबंध बनाया, गाड़ी के अंदर किया है और उसके बाद ये शादी के लिए उसे प्रेशराइज कर रही थी। एक बार अबॉर्शन भी हुआ है, वो शादी नहीं करना चाहता था और इस वजह से उसने उसकी जान ले ली, गला घोटकर उसकी हत्या कर दी। इस बात से गुस्साए उसके लड़की के पिता ने पुलिस में कंप्लेन कराई और उसके बाद शाबाद को गिरफ्तार करवाया, शाबाद को जेल भी हुई। उसके बाद पुलिस को शाबाद ने पूरा यूँ कहे एक सिलसिलेवार से पूरी वारदात पुलिस वालों को बताई कि कैसे ये लोग मिले थे, क्या-क्या इन दोनों के बीच में हुआ था। उसने ये भी बताया कि गाड़ी में दोनों ने जमकर शराब पी, शराब पीने के बाद गाड़ी के फ्रंट सीट पर दोनों ने शारीरिक संबंध बनाया। उसके बाद लड़की ने उससे शादी की बात की, जिससे वो परेशान होकर उसने उसका गला दबाया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी उस लड़की की गले की हड्डी टूटी हुई थी और ऑक्सीजन लेवल कम होने के कारण उसकी मौत हो गई। तो ये थी इन दोनों की कहानी, कैसे इसने एक रिस्पॉन्सिबिलिटी से पीछा छुड़ाने के लिए एक बच्चे से, एक 12 साल के बच्चे से उसकी माँ का साया भी छीन लिया। एक जो औरत थी जो अपने बच्चे के लिए हर वो चीज़ करना चाहती थी वो नहीं कर पाई और रिस्पॉन्सिबिलिटी के नाम पर उस लड़के ने, 30 साल के शाबाद खान ने उसकी जान ले ली और यूँ कहें कि उसका परिवार बिखर गया। जो टूटा फूटा एक परिवार था वो भी नहीं रहा। अब वो बच्चा अपने नाना नानी के साथ रहता है। अब जो उसके फादर हैं वो उसका ख्याल रखेंगे या नहीं रखेंगे ये तो वही जाने। बाकी वो तलाक लेने के बाद तो अपने कस्टडी उसकी माँ के पास ही थी।
लेकिन अब उस बच्चे का फ्यूचर क्या होगा ये देखने वाली बात है। ज़ाहिर सी बात है जो नाना नानी है वो शायद उसका ख्याल रखेंगे, लेकिन एक गलत कदम, गुस्से में लिया गया एक गलत कदम कैसे ज़िंदगियां बर्बाद कर देता है, वो ये खबर आपको बता रही है। तो अपने आसपास लोगों का ध्यान रखें, आप जिनसे प्यार करते हैं उनके साथ अच्छे से रहें और खुश रहें। ऐसी चीज़ें ना हो ज़िंदगी में, उसका ख़ास ख्याल रखें। फ़िलहाल इस खबर में इतना ही। देखने के लिए धन्यवाद।